Hello Everyone, Welcome to English Academy English Academy की इस वीडियो में आज हम adjective को identify करने के method से केंगे कि adjective का कैसे पता लगाया जाता है यदि आपको मेरा content पसंद आए तो चैनल को subscribe कीजिएगा Let's start the video Methods to identify adjectives adjective को पता लगाने के तरीके सबसे पहले तो हम एक बार adjective के बारे में पता कर लेते हैं कि adjective क्या है adjective एक ऐसा word है जो noun और pronoun को modify करता है यानि जो संग्या या सरवनाम की विशियस्ता बताता है जैसे एक example लेते है Mohan is a laborious person Mohan एक laborious यानि के बहुत मेंती व्यक्ती है यानि इसमें जो है Mohan की क्या बताई है विशियस्ता बताई है तो इसमें हम कैसे पता लगाएंगे कि कौन सा word adjective है तो सबसे पहला जो तरीका है word के जो पीछे जो suffix लगया होता है परते है OUS जैसे laborious laborious का मतलब diligent person मेहन्ती व्यक्ती तो OUS इसके last में आया तो इसका मतलब ये क्या है adjective है दुसरा word है crazyous शहासी व्यक्ती निडर व्यक्ती dared person तो इसके भी क्या आया है OUS इसका मतलब ये क्या है adjective है दुसरा हमारा method है word के जो है कौन सा suffix हो या फिर less हो जैसे की hopeful क्या है इसके suffix FUL इसका मतलब क्या है ये adjective है beautiful faultless and less आया है penniless penniless का मतलब बिलकुल जिसके पास footy kodi भी नहीं है poor, greep, dritter बोलते हैं जिसको वो गया penniless तो L EWS आया है hopeless जिसको जिवन से कोई उमीद नहीं हो बिलकुल निरास हो जाए hopeless cheerful person खुस यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा बता देता हूँ cheerful का मतलब होता है person होना यानि के happy खुस rejoice rejoice g-a-y gay gay का मतलब भी होता है person होना useful fearful careless effortless wonderful taste less hope helpful or plentiful plentiful का मतलब होता परचूर मातरा में plentiful में परचूर मातरा में abundance भी बोलते हैं इसको abundance a-b-u-n d-a-n abundance का मतलब भी होता है परचूर मातरा में प्रयापते मातरा में इसका कहने का मतलब क्या है कि जब भी सफिक्स f-u-l full और less आ जाए इसका मतलब वो word क्या है वो noun क्या है adjective है तो अपने एक method था o-u-s less या full और तिसरा method है ant या ent आ जाए word के last में ant या फिर ent आ जाए जैसे important ये भी adjective है intelligent absent vacant vacant का मतलब खाली absent ent ent ant ignorant ignorant का मतलब अज्यानी व्यक्ती जिसको कुछ पता नहीं है prudent यानि ये सारे क्या हो गई adjective और तिसरा इसका जो method है वो है sum कौन सा सफिक्स आ जाए जिसके पिछे sum लगा हो जैसे handsome fearsome handsome fearsome तो ये भी क्या है adjective है पाच्वा method है इसका जिस वर्ड के कौन सा सिफिक्स है जाए AL या फिर ICL जैसे logical logical क्या होता है reasoning तरक्षंगत economical economical का मतलब होता है conscious और इसका opposite होता है extravagant क्या होता है extravagant ये हम साथ साथ भी कर लेते हैं तो logical या फिर क्या हो ICL हो जिसका सिफिक्स लास्ट में ये लगा हो economical bilingual bilingual का मतलब होता दवी बासी जैसे मालिक इंडी भी और इंगलिश भी दो बासाओं का जो यूज़ करे bilingual practical यानि ये भी क्या है adjective है familial यानि पारिवारिक एलाक इसके लास्ट में है impractical जो वारिक नहीं है एवावारिक है impractical क्या गया ICL clerical या नहीं clerical में भी क्या गया ICL और ये है fictional जैसे fictional वो नहीं होती stories बगरा एक तो real होती है एक fictional होती है तो इसमें भी क्या गया AL fictional liberal विम्जीकल विम्जीकल का मतलब होता सनकी व्यक्ति doubtful person विम्जीकल को eccentric भी कहते है क्या कहते है eccentric E double C E N T R IC eccentric सनकी व्यक्ति सनकी व्यक्ति तो विम्जीकल ICL विम्जीकल sterical ster का मतलब होता वेंग्या करना और sterical हो गया वेंग्यातमक sterical I-C-E-L uncritical इसके अंदर भी क्या है I-C-E-L यानि जिसका suffix क्या हो A-L हो या फिर I-C-E-L हो वो भी क्या होगा adjective होगा पाच्वा इसका तरीका है जिस word क्लास्ट में क्या हो suffix I-C हो जैसे economic I-C है इसके अंदर हिस्टोरिक patriotic patriotic का मतलब होता देश बगत climatic जलवाईय समंदी majestic majestic का मतलब होता श्यांदार यानि splendid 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 का मतलब श्यांदार तो इसके अंद लास्ट में सफिक्स क्या है I-C majestic ये भी adjective है magnetic adjective है periodic जैसे periodic टेबल है साइस की अंदर periodic I-C है symbolic प्रतिकात्मक होना किसी जीज़ का symbol होना I-C है ये भी adjective है egocentric यानि एक ego जैनि गमंडी व्यक्ति egocentric I-C ये भी adjective है और eccentric ये हम आपने बताया था eccentric सनकी व्यक्ति तो ये सारे के सारे क्या है adjective है और जिस भी word के क्या हो able आजाए क्या आजाए able जैसे tolerable tolerable का मतलब होता है सहेनी है valuable capable avoidable admirable admire का मतलब होता है परसंशा करना इसके मैं सिनानिम साब को बता देता हूँ या appreciate करना appreciate करना load करना तारिफ करना ओर upload करना अपलोड ये काफी बार एक्जाएम में पूच्छा जाता है upload का मतलब भी तारिफ करना load का तारिफ करना appreciate करना admire करना तो ये भी ये भी क्या है ABLa इसके सफिक्स है तो ये भी क्या है adjective है knowledgeable और है manageable तो ये भी क्या है एजक्टिव में अटमा इसका तरीका है जिस वर्ड का सिफिक्ष क्या हो आई बी एल ए लास्ट में आजाए जैसे इलिजीबल किसी चीज़ का कैपेबल होना विजीबल विस जहां भी आजाए वी आई एस विस विस का मतलब जहां भी रूट वर्ड विस आपको दिख जाए तो इसका मतलब साइट नजारा देखने से समंदी थे जैसे मैं कूँ विशिज कोई सुन्दर नजारे को विशिज का जाता है तो visible का मतलब होता जो नजर आता है जो दिखाई देता है तो इसके क्या आगया सफिक्स आगया इसमें I-B-L-E यह जटी हो है और invisible क्या हो जाएगा address है जो दिखाई नहीं दिए और इससे अगला है हमारा फिर वर्ड है जिस वर्ड के में क्या जाए I-V-E आजाए क्या जाए आई-V-E जैसे attractive आकर्शक होना alternative विकल्प होना effective परभावित होना effective विंडिक्टिव विंडिक्टिव होता बदलेगी वह होना assertive और exclusive यानि I-V-E आजाए तो क्या हो adjective है और वर्ड के क्या जाए आई-S-S-I जैसे foolish, foolish का मतलब होता मुरुक, stupid का मतलब भी होता मुरुक, idiot का मतलब भी होता मुरुक तो I-S-S-I जाए selfish, childish, British, Jewish और English यानि ये सब क्या है इनके दवारा में ये पता चल गया कि adjective को कैसे identify किया जाता है कुछ और word है जिसे हमें adjective का पता लगाया जा सकता है इसमें है हमारे जिस भी word के suffix के लग जाए, sum लग जाए जैसे fearsome, troublesome, tiresome ये भी क्या है? adjective है और हमारा बारोमा जो method है वो है जैसे word के पीछे क्या जाए, word जैसे backward, forward, eastward, ये भी क्या है? adjective है और अगला है suffix क्या जाए, O-U-S, जैसे disastrous, disastrous होता है विपत्ती, आपदा infectious, delirious, delirious का मतलब होता है extremely happy, बहुत ही जादा जो खुस person होता है उसको delirious का आजाता है virtuous, fixious, यानि imaginary, fixious को बोल सकते है imaginary, fanciful, calopanic, यानि इसके last में क्या है? O-U-S, ये भी क्या है? ये adjective है, अगला है हमारा y आजाए, word के क्या से fix हो जाए? y जैसे wealthy, cloudy, tasty, hasty, scanty, scanty होता है किसी चीज़ की कम ही होना like sunny, creamy, fuzzy, fuzzy का मतलब जो चीज़ clear नहीं है, not clear नहीं है ambiguous बोलते हैं जिसको, जैसे कि the photo was a bit fuzzy, कि जो फोटो है वो थोड़ा सा unclear है, वो साफ साफ दिखाई नहीं देता है तो एक बार हम फिर दुबारा repeat कर लेते हैं, कि word के क्या हो, suffix हो, sum हो जैसे fearsome, troublesome, tiresome, या फिर word क्या हो, dub word हो, जिसके last में backward, forward, eastward और OUS हो, जैसे disastrous, infectious, delirious, virtuous या fixious, fixious का मदर imaginary या fanciful या फिर why हो last के अंदर, जैसे wealthy, cloudy, tasty, hasty, scanty, sunny, creamy, fuzzy जैसे लाएड़ख और OUS-दिए लाए़ख फिर घएफ्ट